Good morning to all of you. Vasu Concept YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी क्लास का टॉपिक है शेड्यूल्स। अनुसूचियों पे हम आज डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, हमारे मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी। जब हमने कॉन्स्टिट्यूशन को बनाकर तैयार किया और कॉन्स्टिट्यूशन को लागू किया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन करके तैयार हुआ था, इसीलिए 26 नवंबर को हम विधि दिवस के रूप में भी मनाते हैं। और 26 जनवरी 1950 जब हमने संविधान को लागू किया, तो जब हमने लागू किया था उस समय हमारे मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान समय में बारह अनुसूचियां हैं। इन चार अनुसूचियों को अमेंडमेंट के द्वारा, संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। आज हम सभी बारह अनुसूचियों को जानेंगे, इनमें क्या प्रावधान है और इनको याद करेंगे। ये आज की हमारी क्लास का टारगेट है, क्योंकि शेड्यूल से बहुत बार क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। और देखिए, ये बहुत आसान पार्ट है। जैसे हमने अभी तक अगर पॉलिटिकल साइंस की हम बात करें तो हमने अभी तक प्रस्तावना पढ़ ली है, हमारे संविधान की प्रस्तावना। इसके बाद हमने आर्टिकल एक से इक्यावन तक को याद कर लिया है एक ही क्लास के माध्यम से। हमने मूल कर्तव्य भी बहुत डिटेल में डिस्कस कर लिए हैं और वहां से पूछे गए क्वेश्चंस को भी लगा लिया है। इसके अलावा राष्ट्रपति, जो कि बहुत ही प्रमुख पद है हमारा, संवैधानिक प्रमुख हैं राष्ट्रपति, उनको भी पूरी तरह से डिटेल में डिस्कस कर लिया है कि राष्ट्रपति के लिए कौन-कौन से अनुच्छेद, कौन-कौन से प्रावधान हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किए गए हैं। इसके बाद देखिए, अभी हमने लास्ट क्लास जो पॉलिटी में थी वो थी कि इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स, कौन-कौन से वो अनुच्छेद हैं जिनसे बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं अनुसूचियां। ये वाला जो पार्ट है इससे सबसे ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इसलिए अनुसूचियां बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं और बहुत आसान भी हैं। केवल बारह ही अनुसूची हैं जिन्हें हमें याद करना है। देखिए, हम बात करें पहली अनुसूची की, तो पहली अनुसूची में दिया गया है राज्यों के नाम, उनके न्यायिक क्षेत्र एवं सीमाओं का उल्लेख है। और इससे संबंधित अनुच्छेद कौन से हैं, तो एक और चार, ये से नहीं है, अनुच्छेद एक और अनुच्छेद चार। देखिए, हमने भाग एक के तहत आर्टिकल वन, आर्टिकल टू, आर्टिकल three और आर्टिकल फोर इनको पढ़ लिया है। तो आर्टिकल वन भाग एक में जो आर्टिकल वन है उसमें दिया गया है भारत राज्यों का संघ होगा, और आर्टिकल एक में ही भारत और इंडिया दोनों नाम दिए गए हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। आर्टिकल एक बात करता है भारत की टेरिटरी की। यहाँ पे फर्स्ट शेड्यूल, पहली अनुसूची भी बात करती है भारत का राज्य क्षेत्र, राज्यों के नाम और उसके न्यायिक क्षेत्र और सीमाओं का उल्लेख है, और इसमें संबंधित अनुच्छेद है एक और चार। तो आर्टिकल एक तो हमने देख लिया। आर्टिकल चार क्या कहता है? आर्टिकल चार कहता है कि आर्टिकल दो और आर्टिकल तीन को कभी भी आर्टिकल 368 के तहत, आर्टिकल 368 के तहत संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। यानी यदि संसद आर्टिकल दो और तीन के तहत कोई कार्य करती है, और आर्टिकल दो और तीन में क्या दिया गया है, तो आर्टिकल दो बात करता है कि नए राज्यों का प्रवेश और उनकी स्थापना, और आर्टिकल तीन बात करता है कि वर्तमान भारत में किसी राज्य की सीमा में परिवर्तन करना, यानी सीमा को घटाना, सीमा को बढ़ाना, नए राज्यों को बनाना और नाम में परिवर्तन करना, संसद ऐसा कर सकती है। और इस बात के लिए आर्टिकल चार में प्रावधान है कि कहीं से कहीं तक संविधान में संशोधन की आवश्यकता नहीं है, यानी संसद साधारण बहुमत से ऐसा कर सकती है। ये पावर है हमारी संसद के पास, पार्लियामेंट के पास। तो ये है आर्टिकल एक और चार, और आर्टिकल चार को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत नहीं देखा जाएगा, यानी ये कहीं से कहीं तक कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट नहीं है। अब ये बात थी अनुसूची एक की, जिसमें दिया गया है हमारे सभी राज्यों के नाम, यानी वर्तमान भारत में अट्ठाईस राज्य हैं और आठ संघ शासित प्रदेश हैं। अट्ठाईस राज्य और आठ संघ शासित प्रदेश हैं। तो इनकी चर्चा कहाँ पे है? अनुसूची एक में है। अब देखिए दूसरी अनुसूची, दूसरी अनुसूची बात करती है कि संवैधानिक पदाधिकारियों के वेतन भत्ते, उनके विशेषाधिकार और उनसे संबंधित प्रावधान, इसकी बात करती है अनुसूची दो। अनुसूची दो में वेतन भत्ते हैं, हम ये याद रखते हैं। देखिए जैसे दो नंबर का पैसा होता है, हम आम बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं कि ये दो नंबर का पैसा है, यानी इलीगल मनी को हम कहते हैं दो नंबर का पैसा है। तो दो नंबर से याद रखना है कि second schedule में दिया गया है वेतन और भत्ते। किसके वेतन भत्ते? आम आदमी के तो नहीं, आपके या हमारे तो नहीं, किसके? संवैधानिक पदाधिकारियों के, संवैधानिक पद पे जो लोग बैठे हैं उनके वेतन और भत्ते। तो सबसे पहले अब कॉमन सेंस लगाना है इनको, ये जो नौ दिए गए हैं इनको रटना नहीं है, कॉमन सेंस लगाना है, याद हो जाएंगे, बिल्कुल आसान है। देखिए हमारे संवैधानिक प्रमुख कौन है? राष्ट्रपति। तो सबसे पहले कौन है? भारत के राष्ट्रपति के वेतन भत्ते, उनको जो विशेषाधिकार दिए जा रहे हैं उनसे संबंधित प्रावधान है second schedule के अंदर। इसके अलावा राज्यों के राज्यपाल, देखिए हम राष्ट्रपति का कंपैरिजन करते हैं राज्यपाल से कि राष्ट्रपति और राज्यपाल को कौन सी शक्तियां संविधान ने समान दी हैं और कौन सी अलग-अलग दी हैं। ये दोनों ही संवैधानिक प्रमुख पद हैं। तो राष्ट्रपति, उसके बाद राज्य में राज्यपाल है। इसके बाद देखिए लोकसभा की बात आ गई है, तो जैसे ही लोकसभा की बात आई वैसे ही आपको दिमाग में क्लिक हो जाना चाहिए कि केंद्र में तो लोकसभा है और राज्यों में है विधानसभा, केंद्र में राज्यसभा है और राज्यों के अंदर है विधान परिषद। तो ये दोनों ही बात याद रखनी है, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के वेतन भत्ते, राज्य की विधानसभाओं के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, जैसे लोकसभा के थे वैसे विधानसभा के, जैसे राज्यसभा के थे वैसे विधान परिषदों के। तो राज्य की विधान परिषदों के सभापति और उपसभापति। देखिए यहाँ पे राष्ट्रपति का पद दिया गया है, राज्यपाल का पद दिया गया है, उपराष्ट्रपति का पद नहीं लिखा गया है। क्यों? क्योंकि उपराष्ट्रपति को वेतन और भत्ते मिलते हैं राज्यसभा के सभापति के रूप में। तो ये बात यहाँ पे इस तरह से याद रखनी है कि उपराष्ट्रपति को वेतन भत्ते मिलते हैं जब वो उपराष्ट्रपति हैं तब, तब मिलते हैं राज्यसभा के सभापति के रूप में। इसके बाद देखिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उनके वेतन भत्ते भी कहाँ दिए गए हैं? second schedule के अंदर। और अंत में याद रखना है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी CAG, controller and auditor general के जो वेतन भत्ते, उनकी जो सैलरी है, उनकी जो पेंशन है, उनकी बात की गई है। नौवीं बात जो है वो है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के वेतन भत्ते। तो ये आपको याद रह जाएगा, बहुत आसान है। जैसे ही आप याद करते हैं संवैधानिक पदाधिकारियों के वेतन, यहाँ पे संवैधानिक याद रखना है, संवैधानिक पदाधिकारियों के वेतन भत्ते, उनके विशेषाधिकार, इनका प्रावधान है अनुसूची दो के अंदर। सिर्फ वेतन भत्ते याद नहीं रखने हैं, ये नौ की नौ ये वाली बात भी याद रखनी है कि वो कौन-कौन से पदाधिकारी हैं जिनका वर्णन किया गया है। अब देखिए तीसरी अनुसूची, तीसरी अनुसूची बात करता है उम्मीदवारों के द्वारा ली जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञा के रूप में, प्रतिज्ञा के प्रारूप, यानी जो ओथ ली जाती है किस किस के द्वारा, वो अभी हम देखेंगे। तो जो ओथ ली जाती है इसका प्रावधान है तीसरी अनुसूची में। जब हमने मुख्य मुख्य आर्टिकल पढ़े थे कि इंपॉर्टेंट आर्टिकल, उसमें हमने 75, आर्टिकल 75 को डिटेल में पढ़ा था, तब हमने बात की थी तीसरी अनुसूची के तहत शपथ ली जाती है। आज हम देखते हैं कि कैसे। देखिए, इसमें कौन-कौन शपथ लेते हैं? संघ के मंत्री, संसद के लिए निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी, जो हमने आर्टिकल 99 डिस्कस किया था वही बात यहाँ पे है। संसद के सदस्य, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, इसके अलावा भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, राज्य मंत्री, राज्य विधानमंडल के लिए निर्वाचन के लिए अभ्यर्थी, इसके अलावा राज्य विधानमंडल के सदस्य और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। यानी इसमें आपको कहीं भी राष्ट्रपति या राज्यपाल या उपराष्ट्रपति ऐसा कोई पद दिखाई नहीं दे रहा है। कारण क्या है कि याद ये रखना है कि जो तीसरी अनुसूची है उसमें जो शपथ का उल्लेख है उसमें कहीं भी ये तीन पद नहीं है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल। तो इनकी शपथ का उल्लेख कहाँ है फिर? देखिए, राष्ट्रपति को पढ़ते समय हमने देखा था कि आर्टिकल 62, देखिए आर्टिकल 62 के तहत राष्ट्रपति शपथ लेते हैं और हमने ये भी देखा था कि राष्ट्रपति शपथ लेते हैं संविधान के परिरक्षण की, संरक्षण की और प्रतिरक्षण की, यानी प्रिजर्वेशन की, इसके अलावा उनके प्रोटेक्शन की और डिफेंड की, ये तीनों शपथ राष्ट्रपति लेते हैं। और इसके साथ ही राष्ट्रपति शपथ लेते हैं लोगों के, भारत की जनता के सेवा और कल्याण करने की, और यही शपथ राज्यपाल लेते हैं। तो राज्यपाल की शपथ का उल्लेख है 159 के अंदर, राज्यपाल का 159, आर्टिकल 159 राज्यपाल की शपथ का उल्लेख है। आर्टिकल 60 दो के तहत है राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख, वो तीसरी अनुसूची में नहीं है, इसलिए क्वेश्चन को लैंग्वेज के रूप में घुमा करके पूछा जा सकता है, तो आपको हर लेवल पे तैयार रहना है। इसके अलावा देखिए उपराष्ट्रपति शपथ लेते हैं आर्टिकल 69 के तहत। तो याद ये रखना है कि यहाँ पे इन तीन लोगों की शपथ का उल्लेख जो है वो अनुच्छेदों में है, वो तीसरी अनुसूची में नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इसके अलावा ये पद अभी हमने देखे थे जब वेतन और भत्तों की बात कर रहे थे, तो ये पद भी याद रखने हैं। ये तो कॉमन है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश और हाई कोर्ट के न्यायाधीश, इसके अलावा भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी कैग, और इसके अलावा बाकी लोगों को ऐड करना है। संघ के मंत्री, संसद के लिए निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी, संसद के सदस्य, ये यहाँ पे प्रोटम स्पीकर की बात हो रही है, प्रोटम स्पीकर की, जो अन्य सदस्यों को शपथ दिलवाते हैं, उनकी बात यहाँ पे हो रही है। संसद के सदस्य, इसके अलावा राज्य मंत्री, राज्य के विधानमंडल के लिए निर्वाचन के लिए अभ्यर्थी, राज्य विधानमंडल के सदस्य और उच्च न्यायालय तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे याद कैसे रहेगा, देखिए संघ के मंत्री यानी सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो ठीक इसी तरह से राज्य मंत्री। संसद के लिए निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी, तो यहाँ राज्य विधानमंडल के लिए निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी, यहाँ पे संसद के सदस्य, यहाँ पे राज्य विधानमंडल के सदस्य। तो जैसा केंद्र के साथ है वैसा ही राज्य के साथ। तो तीसरी अनुसूची भी आपको ये वाला पार्ट भी याद रखना है कि किन किन की शपथ का उल्लेख किया गया है। सिर्फ शपथ याद करना ही काफी नहीं होता कि बहुत बार मैंने देखा है कि आर्ट-, अनुसूची दो की बात आती है तो वेतन भत्ते, किसके वेतन भत्ते ये याद नहीं रखना है, लेकिन अब से याद रखना है कि किसके वेतन भत्ते, कौन से संवैधानिक पदाधिकारियों के वेतन भत्तों का उल्लेख किया गया है अनुसूची दो में। अनुसूची तीन के तहत बिल्कुल शपथ का उल्लेख है, लेकिन किसकी शपथ का उल्लेख है और राष्ट्रपति, राज्यपाल और उपराष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख नहीं है, ये बात याद रखनी है। अब देखिए fourth schedule, चौथी अनुसूची, ये बात करता है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए राज्यसभा में सीटों का आवंटन, यानी राज्यसभा में जो सीटें होती हैं राज्यों की और केंद्र शासित प्रदेशों की, उसका आवंटन जो है उसका उल्लेख किया गया है fourth schedule में। देखिए सबसे ज्यादा सीट तो यूपी से है 31, और सबसे कम सीट, क्योंकि ऐसे कुछ फैक्ट्स कई बार पूछ लिए जाते हैं, सबसे कम सीट राज्यसभा में जो है वो है अरुणाचल प्रदेश की, नागालैंड की, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूं, नागालैंड की, मणिपुर की, मिजोरम की, और इसके अलावा त्रिपुरा की और मेघालय की। ये वाले जो राज्य हैं, यानी नॉर्थ ईस्ट में जो सात स्टेट हैं उसमें से आपको असम को हटा देना है। इन बाकी सभी स्टेट में एक एक सीट है राज्यसभा की। असम के अंदर सात सीट हैं, असम के अंदर हैं सात सीट राज्यसभा में। जो जो नॉर्थ ईस्ट के सात स्टेट हम जानते हैं कि आंध्र, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय और असम, ये आते हैं सात राज्य हमारे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में। इनमें से आपको असम को हटा देना है, उसमें सात सीटें हैं, बाकी सभी में एक एक सीट है। और हमारे बहुत छोटे राज्य गोवा और सिक्किम, शॉर्ट फॉर्म में ही लिख रही हूं मैं, गोवा और सिक्किम, यहाँ पे भी एक एक ही सीट है राज्यसभा के अंदर। इसके अलावा हम बात करें संघ शासित प्रदेश की, तो जो पौंडीचेरी है उसकी सीट भी एक ही है राज्यसभा के अंदर।
ये आपको याद रखना है, बहुत इजी है। नॉर्थ ईस्ट में से असम को निकाल देना है, बाकी सब में एक सीट है। गोवा और सिक्किम हमारे बहुत छोटे स्टेट है एरिया वाइज, वहाँ से भी एक सीट है, क्योंकि बहुत छोटे राज्य वैसे भी ध्यान रह जाते हैं कि हमारा देश का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, तो वैसे आपको ध्यान रह जाता है। और बार-बार यहाँ पे ज्योग्राफी का यूज किया करो, बिल्कुल हम संविधान को पढ़ रहे हैं, हम अनुसूचियों को याद कर रहे हैं, ये पॉलिटिकल साइंस का पार्ट है, लेकिन सारे जीके जीएस के सब्जेक्ट कहीं ना कहीं इंटरलिंक होते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको थोड़ा भी मैप याद होता है तो नॉर्थ ईस्ट का मैप आपके दिमाग में तुरंत क्लिक कर जाना चाहिए कि असम को हटाना है, बाकी सबको हमें ले लेना है जहाँ पे एक एक सीट है। सिक्किम जो कि नेपाल और भूटान के बिल्कुल बीच में है, तो सिक्किम में एक सीट है। इसके अलावा गोवा जो बिल्कुल महाराष्ट्र और कर्नाटक के बिल्कुल बीच में है, बाउंड्री पे है, बहुत छोटा सा राज्य है, वहां से भी एक सीट है। तो ये मैप भी लगातार आपके दिमाग में चलने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा पांडिचेरी जहां से एक ही सीट है। तो fourth schedule बात करता है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए राज्यसभा में सीटों के आवंटन की। अब देखिए नेक्स्ट पांचवी अनुसूची जहां से सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन आता है। देखिए क्यों आता है, ये इंपॉर्टेंट भी है। fifth schedule बात करता है अनुसूचित क्षेत्रों, ये बहुत सेंसिटिव एरियाज हैं। आप सोचिए अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, इनके लिए सरकार को भी काम करते समय, संविधान निर्माताओं ने संविधान बनाते समय बहुत सेंसिटिव होकर के इन मुद्दों को अटैच किया था। तो इसीलिए यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, क्योंकि देखिए हमारी अनुसूचित जाति के कौन लोग हैं जिन्हें समाज में कभी भी एक सामान्य लोगों जैसा दर्जा नहीं मिला, जिनके साथ कभी सामान्य व्यवहार नहीं किया गया, तो इस वजह से वो क्या है, बहुत सेंसिटिव हैं अपने मुद्दों को लेकर के। तो हमारी क्या ड्यूटी बनती है कि जिन लोगों के साथ भूतकाल में यानी पास्ट में शोषण नहीं हुआ, तो वो लोग जिनके साथ शोषण हुआ था उनके साथ अब समानता का व्यवहार करें। ऐसा हमारे संविधान निर्माताओं की भी आशा थी, उनकी भी होप थी कि ऐसा किया जाना चाहिए। तो अगर वर्तमान समय में ऐसा हम नहीं करते हैं हमारे आम जीवन में, तो ये सच में एक तरह से संविधान का अपमान है। तो आप लोग जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, कम से कम वो अपने व्यवहार में इस चीज़ को जरूर अपनाएं। और देखिए इसके लिए, इसके अलावा अनुसूचित जनजाति जो हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स, शेड्यूल्ड ट्राइब ने तो कभी भी हमारे संसाधनों का यूज ही नहीं किया। उनकी सभ्यता, उनकी संस्कृति, उनका रहन सहन, उनका खाना पीना, वो सब कुछ जंगलों में रहने वाले लोग थे, आदिवासी लोग थे। उन्होंने कभी नेचुरल रिसोर्सेज का खुद के हक में यूज ही नहीं किया, जबकि वो तो नेचुरल रिसोर्सेज को बढ़ाने का काम कर, करते रहे हमेशा से।
तो आप सोचिए कि वो तो बिल्कुल एनवायरनमेंट फ्रेंडली लोग थे हमेशा से, तो जब वो मुख्य धारा में जुड़े ही नहीं कभी, तो अब इस चीज़ का बेनिफिट उनको भी मिलना चाहिए। जब भारत आज़ाद हुआ है, हम एक संविधान के तहत भारत देश में रह रहे हैं, तो उनका भी पूरा अधिकार है कि इस देश में रहने के नाते, इस देश के नागरिक होने के नाते सभी संसाधनों पे उनका भी हक और अधिकार है। और ये बात हमारे डीपीएसपी में जुड़ी हुई भी है कि गवर्नमेंट का भी ये कर्तव्य है कि वो उनके लिए काम करें। तो देखिए, fifth schedule बहुत सेंसिटिव है, इसीलिए यहाँ से एग्जामिनर सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछते हैं। देखिए, अनुसूचित क्षेत्रों की बात इसमें की गई है और जनजातीय क्षेत्र, इनके प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उपबंध किए गए हैं। वर्ड टू वर्ड याद करना है, लिखा क्या गया है एग्जैक्टली, इन्हें मोल्ड नहीं करना है बिल्कुल भी। देखिए यहाँ लिखा गया है अनुसूचित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन और उनके नियंत्रण के बारे में उपबंध किए गए हैं। इससे संबंधित अनुच्छेद है आर्टिकल 244। देखिए, अनुसूचित जनजातियों के निवास क्षेत्रों में राष्ट्रपति, जब हम राष्ट्रपति पद को पढ़ रहे थे उस समय भी हमने ये बात बहुत अच्छे से डिस्कस की थी कि अनुसूचित जनजातियों के निवास क्षेत्रों में राष्ट्रपति के निर्देश से जनजातीय सलाहकार परिषद का गठन किया जाता है। जनजातीय सलाहकार परिषद का गठन किया जाता है राष्ट्रपति के निर्देश से। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद देखिए, जो अनुसूचित क्षेत्र हैं वहां के जो राज्य हैं, जैसे त्रिपुरा में अनुसूचित क्षेत्र है, नागालैंड में अनुसूचित क्षेत्र है, मणिपुर में अनुसू-, मिजोरम में अनुसूचित क्षेत्र है, ये वाले जो स्टेट हैं इनके जो राज्यपाल हैं उनके पास पावर ज्यादा है बाकी राज्य के राज्यपालों की तुलना में। कैसे कि अनुसूचित क्षेत्रों के राज्यों के जो राज्यपाल हैं, राज्यपाल को संसद या विधानमंडल के किसी अधिनियम को अनुसूचित क्षेत्र या उसके किसी भाग पर लागू करने या ना करने का अधिकार है। जैसे ये बात क्या है इसको समझो, अगर हम बिल्कुल आम बोलचाल की भाषा में इसे समझना चाहें तो ये ये प्रावधान है कि राज्यपाल ये डिसाइड करेंगे कि सेंटर ने अगर कोई कानून बनाया है या राज्य की विधानसभा ने कोई कानून बनाया है तो वो कानून अनुसूचित क्षेत्र पे लागू होगा या नहीं होगा, इस बात का निर्णय करता है राज्यपाल। तो हो गई ना राज्यपाल के पास विशेषाधिकार, यानी एक अलग से पावर बाकी राज्यों के राज्यपाल की तुलना में। तो ये बात है पांचवी शेड्यूल के तहत, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा देखिए, ये जो अनुसूचित क्षेत्र हैं यहाँ के राज्यपाल को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रपति को रिपोर्ट सौंपनी होती है इन क्षेत्रों के बारे में जानकारी देने के लिए, और राष्ट्रपति जब चाहे तब राज्यपाल से रिपोर्ट मांग भी सकते हैं कि भी उस अनुसूचित क्षेत्र में संबंधित राज्यपाल से कि आप बताओ कि कैसा काम चल रहा है, कैसा शासन प्रशासन चल रहा है, किस तरह से लोग जी रहे हैं। तो ये मांग सकते हैं रिपोर्ट। कौन? राष्ट्रपति, राज्यपाल से। जैसे हमने देखिए इनको आपस में अब इंटरलिंक भी कीजिए क्योंकि हमने काफी सारे टॉपिक पढ़ लिए हैं। जैसे हमने देखा था आर्टिकल 78 के तहत, आर्टिकल 78 के तहत प्रधानमंत्री का ये कर्तव्य है कि वो राष्ट्रपति को समय-समय पे देश में चलने वाले शासन प्रशासन का ब्यौरा दें, रिपोर्ट दें, या फिर राष्ट्रपति जब चाहें तब प्रधानमंत्री से पूछ सकते हैं कि देश में शासन प्रशासन कैसा चल रहा है। तो ठीक उसी तरह से राज्यपाल, कौन से राज्यपाल? अनुसूचित क्षेत्रों के राज्यपाल जो हैं उनसे भी राष्ट्रपति रिपोर्ट मांग सकते हैं जब वो चाहें तब। और राज्यपाल का ये कर्तव्य है कि वो प्रतिवर्ष रिपोर्ट दें अनुसूचित क्षेत्रों के बारे में। तो ये पांचवी अनुसूची थी। और इसके बाद जब हम क्वेश्चन लगाएँगे तो कितने अलग-अलग डायमेंशन में क्वेश्चन बन सकते हैं fifth schedule से, sixth schedule से, क्योंकि इसके अलावा जो शेड्यूल हैं वो बहुत आसान हैं और उनको बहुत टिपिकल तरीके से पूछा भी नहीं जा सकता। लेकिन पांचवी और छठी अनुसूची को कंफ्यूज करके क्वेश्चन बनाया जा सकता है कि स्टूडेंट जो है वो कंप्लीटली कंफ्यूज हो जाए कि क्या दे दिया है क्वेश्चन में, कौन सी लैंग्वेज घुमा के दे दी है। तो इसलिए जब हम क्वेश्चन लगाएँगे अनुसूचियों से, उस समय पांचवी और छठी अनुसूची से कितने डायमेंशन में अलग-अलग क्वेश्चन बन सकते हैं जो आज तक पूछे गए हैं, उनको हम पढ़ लेंगे तो आपके लिए ये याद रखना और भी आसान हो जाएगा। देखिए sixth schedule, sixth schedule बात करता है कि असम और त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, इन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध। अब इसको जनरली सब लोग याद करते हैं ए एम टी एम कि अरुणाचल प्रदेश, इसके अलावा मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। इस नाम से आप कंफ्यूज हो सकते हो कि मणिपुर है या मिजोरम है या मेघालय है, क्योंकि चलिए ठीक है, यहाँ पे तो कंफ्यूज नहीं होगे कि ए से बात जब नॉर्थ ईस्ट के स्टेट की चल रही है तो ए से या तो असम हो सकता है या अरुणाचल प्रदेश हो सकता है। लेकिन चलो इसको तो आपने ऐसे याद कर लिया, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा को भी याद कर लिया, लेकिन एम में ये कंफ्यूजन आ सकता है शॉर्ट फॉर्म में याद करते समय कि वो मणिपुर है, मिजोरम है, मेघालय, इन तीनों में से है कौन से। तो देखिए अब आपको एक काम करना है, मैप उठाना है और उसमें ये करना है कि नॉर्थ ईस्ट के जो ऊपर वाले स्टेट हैं, सॉरी अरुणाचल प्रदेश नहीं है यहाँ पे, असम है, असम। अब याद कैसे करना है इसको कि ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं, तो ये अरुणाचल प्रदेश वाला हिस्सा अब आपको यहाँ से स्टार्ट करना है और इस तरह से इन वाले स्टेट को जब आप देखोगे तो यहाँ पे असम भी आ जाएगा, इसके नीचे मेघालय भी आ जाएगा, आपको ये वाला पार्ट यानी नर्दन वाला पार्ट काट देना है, कहां तक का? नागालैंड और मणिपुर तक का। तो ऑटोमेटिक आपके पास बच जाएंगे ये चार राज्य। ये वाला पार्ट आप ज्योग्राफी के मैप को देखते समय हटा दोगे, अपना हाथ नर्दन पार्ट पे रख दोगे तो ये चार ही राज्य नीचे बसते हैं। तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे इस वाले मामले में कि कौन-कौन से, अ, राज्य इसके अंदर आते हैं। तो इसमें आते हैं अरुणाचल प्रदेश नहीं है, सॉरी बोलते समय, अ, टंग स्लिप हो गई, अरुणाचल प्रदेश नहीं है, ये है असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम। इन चार राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध की बात की गई है sixth schedule के अंदर। इनसे संबंधित अनुच्छेद अगर हम देखें तो 244(2 और 275(1। देखिए 22वें संविधान संशोधन 1969 के अंदर आर्टिकल 244 ए को जोड़ा गया था। इसमें क्या प्रावधान है कि संसद असम के कुछ जनजातीय क्षेत्रों को मिलाकर एक स्वायत्त राज्य, उसके लिए स्थानीय विधानमंडल या मंत्रिपरिषद का सृजन कर सकती है। यानी संसद के पास ये पावर है, ये आपको ध्यान रखना है कि संसद के पास कौन सी पावर है कि असम के अगर कुछ क्षेत्रों को, जो कौन से क्षेत्र हैं, अनुसूचित क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों को अलग करके अगर कोई जिला बनाना चाहे, उसके लिए कोई स्थानीय विधानमंडल बनाना चाहे, राज्य बनाना चाहे, तो संसद ऐसा कर सकती है। और आपको ध्यान ये रखना है कि पांचवी और छठी अनुसूची में यदि संसद कोई प्रावधान करती है या फिर संसद इन, इनमें से किसी प्रावधान को निरसित करती है तो इसके लिए कोई भी संविधान संशोधन करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे फर्स्ट शेड्यूल आर्टिकल 2 और 3, इनमें अगर कोई प्रावधान संसद करती है तो उसके लिए संविधान संशोधन नहीं करना पड़ता। वैसे ही आ, ये जो शेड्यूल है, अनुसूची है पांचवी और छठी, इनके अंदर भी यदि संसद कोई प्रावधान करती है, कुछ नया ऐड करती है या फिर इनमें से किसी प्रावधान को निरसित करती है तो संसद को संविधान संशोधन करने की आवश्यकता नहीं है। यानी आर्टिकल 368 के तहत ये नहीं आता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखिए, उसके लिए स्थानीय विधानमंडल और मंत्रिपरिषद के सृजन की शक्ति है। राज्यपाल, जिला परिषद तथा क्षेत्रीय परिषद का गठन और विघटन। राज्यपाल को और क्या पावर है? छठी शेड्यूल के तहत यानी छठी अनुसूची के तहत क्या पावर है कि राज्यपाल जो है वो जिला परिषद तथा क्षेत्रीय परिषद का गठन कर सकता है, उसका विघटन कर सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। पांचवी अनुसूची में भी राज्यपाल के पास पावर थी, छठी अनुसूची में भी राज्यपाल के पास पावर है, ये आपको ध्यान रखना है। ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट फिर क्यों करना पड़ा? आप सोचिए, अभी अभी हमने बात की कि पांचवी और छठी अनुसूची में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की नीड नहीं है, फिर ये क्यों किया गया?
देखिए, इससे जो नेक्स्ट क्लास है वो हम पढ़ने वाले हैं हमारे संविधान में अभी तक जो संशोधन किए गए हैं और उनमें से जो मुख्य संशोधन है, जहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर जिनका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन पे आया था, तो उनको हम डेफिनेटली पढ़ने वाले हैं इससे जस्ट नेक्स्ट क्लास में। तो तब हम इस बात को वापस से डिस्कस करेंगे बाईसवां संविधान संशोधन, ठीक है। तो इस बात की टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि बहुत बार चीज़ें एक एक स्टेप में बताने के फायदे बहुत होते हैं। अगर सारी इंफॉर्मेशन एक साथ भंडार करके आपको पकड़ा दी जाए तो आपके दिमाग में वो इंफॉर्मेशन एक क्रमबद्ध रूप से ना चल करके वो एक जंजाल बन जाती है, यानी स्टेप बाय स्टेप अरेंज नहीं होते फैक्ट्स, जबकि वो पूरी तरह से एक जंजाल बन जाते हैं। तो यहाँ पे जितनी बातें हम शेड्यूल के बारे में याद कर रहे हैं उतने फैक्ट्स आपको ध्यान होने चाहिए। धीरे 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 करके आपकी सारी जो क्यूरीज हैं वो दूर हो जाएंगी। देखिए, अब हम बात करते हैं seventh schedule की, सातवीं अनुसूची की। सातवीं अनुसूची में राज्य और केंद्र के मध्य शक्तियों का विभाजन है। कैसे? एक संघ सूची है, राज्य सूची है और समवर्ती सूची है। यानी सॉरी, seventh schedule जो है उसमें तीन अनुसूचियां दी गई हैं। एक संघ सूची है, सेंट्रल यूनियन लिस्ट है, सेंट्रल लिस्ट या यूनियन लिस्ट ज़्यादा बेहतर वर्ड है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में यूनियन लिस्ट दिया गया है। इसके अलावा स्टेट लिस्ट है और एक कॉन्करेंट लिस्ट है, समवर्ती सूची है। हम सभी जानते हैं संघ सूची पे कानून बनाने का अधिकार केंद्र के पास है, संसद के पास है। राज्य सूची पे जो कानून बनाते हैं वो विधानसभा के पास, विधान परिषद के पास। इसके अलावा समवर्ती सूची वो सूची है जिसमें दोनों ही, यानी केंद्र भी और राज्य भी, दोनों ही कानून बना सकते हैं, लेकिन केंद्र द्वारा बनाया गया कानून ऊपर रहता है। यानी केंद्र ने अगर कोई कानून बना दिया और राज्य ने भी उस कानून के तहत ही कोई ऐसा नियम कानून बना रखा है तो केंद्र के कानून को ज्यादा मान्यता मिलती है, यानी प्रायोरिटी जो दी जाती है वो सेंटर के कानून को। लेकिन राष्ट्रपति की अनुमति से राज्य अपने कानून को अपना सकता है, लागू कर सकता है, ठीक है। अभी हम यहाँ पे ये पढ़ रहे हैं कि संघ सूची के तहत कितने विषय हैं। 97 मूल संविधान में थे, वर्तमान में 100 विषय हैं। राज्य सूची के तहत मूल संविधान में 66 विषय थे, वर्तमान में 61 विषय हैं। समवर्ती सूची के 47 विषय थे मूल संविधान में, अभी है 52 विषय। देखिए यहां से 42 जो हमारा अमेंडमेंट था, फोर्टी सेकेंड, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में पांच विषयों को राज्य सूची से हटा करके समवर्ती सूची में ऐड कर दिया है। और देखिए अब आपको इसकी महत्व भी समझ में आएगा कि क्यों ऐड किया गया था। देखिए कौन से पांच विषय ऐड किए, इसीलिए देखिए यहां से पांच विषय कम हो गए और यहां पे पांच विषय ऐड हो गए। कौन से? न्याय और प्रशासन, ये प्रश्न नहीं है, ये प्रशासन है।
न्याय और प्रशासन, यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को छोड़ करके अन्य न्यायालयों के गठन का प्रावधान इसके अंदर है, न्याय प्रशासन के अंदर, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को छोड़ करके। इसके अलावा शिक्षा, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, यानी केंद्र भी कानून बना सकता है, राज्य भी कानून बना सकता है, लेकिन अगर दोनों के कानून में कोई टकराव होता है तो केंद्र के कानून को माना जाएगा, और यदि राज्य राष्ट्रपति से अनुमति ले ले तो फिर राज्य के कानून को भी अनुमति मिल जाती है, चाहे केंद्र ने कानून बना रखा हो। तो यहाँ पे शिक्षा, इसीलिए हम क्या देखते हैं, सेंटर का भी बोर्ड है सीबीएसई, और हमारे अलग-अलग स्टेट में भी बोर्ड है शिक्षा के, यानी शिक्षा क्या है, समवर्ती सूची का विषय है, और इसे राज्य सूची के विषय से बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा हटा करके समवर्ती सूची में डाला गया था। इसके अलावा देखिए वन, वन्य जीव, जंतुओं और पक्षियों का संरक्षण, ये भी समवर्ती सूची में है। जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन, इसके अलावा बाट और मापतोल, ये पांच विषय वो हैं जिन्हें राज्य सूची से निकाल करके समवर्ती सूची में जोड़ा गया है, ये आपको ध्यान रखने हैं। और ये seventh schedule बात करता है कि कौन सी, अ, जो पावर है कानून बनाने की कितने विषयों पे, वो संघ सूची है, राज्य सूची है और समवर्ती सूची है। तो 100 ऐसे विषय हैं जिन पे केंद्र कानून बनाता है, 61 ऐसे विषय हैं जिन पे राज्य कानून बनाते हैं, और 52 ऐसे विषय हैं जिन पे दोनों कानून बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं आठवीं अनुसूची की। देखिए आठवीं अनुसूची में दी गई हैं भाषाएं। हमारे मूल संविधान में, यानी जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था उस समय 8 ही शेड्यूल थी, और आठवीं शेड्यूल यानी आठवीं अनुसूची में 14 लैंग्वेज, 14 भाषाएं थी। वर्तमान में 22 भाषाएं हैं। इसमें सबसे पहले सिंधी भाषा को 1961 में 21वें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, तो कितनी भाषाएं होंगी, 15। अब इसके बाद कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, इनको 1992 के अंदर 71, इकहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, और अब भाषाएं कितनी हो गई, 16, 17 और 18, तो 18 लैंग्वेज हो गई। इसके बाद हुआ तीसरा संशोधन, किसमें, eighth schedule में, और वो कौन सा था, बानवेवां संविधान संशोधन 2003 में किया गया था। इसके तहत बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी। और इसके बाद हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो eighth schedule है उसमें हो गई 22 भाषाएं। और ये क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है कि मूल संविधान में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख था, तो वो थी 14 और वर्तमान में 22।
और याद ये रखना है कि इंग्लिश, अंग्रेजी भाषा जो है वो 22 भाषाओं में शामिल नहीं है। अंग्रेजी भाषा जिसका इतना टैबू बना हुआ है हमारे इंडिया के अंदर, और जो भी है खैर इस पे अभी हम बात नहीं करते हैं, लेकिन अंग्रेजी याद रखना है, इंग्लिश इसमें नहीं शामिल है। अब देखिए नौवीं अनुसूची, नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था अमेंडमेंट के द्वारा। पहला संविधान संशोधन फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 के अंदर किया गया और उसके तहत जोड़ा गई हमारी नौवीं अनुसूची, ninth schedule को जोड़ा गया। इस शेड्यूल को जोड़ने का कारण क्या था? देखिए कॉन्स्टिट्यूशन लागू होने पे जब हमारे सरकार ने काम करना शुरू किया, केंद्र सरकार की मैं बात कर रही हूँ, इसके अलावा राज्य सरकारों ने भी जब काम करना शुरू किया तो उस समय जो जमींदारी प्रथा थी उसको ख़त्म करना बहुत ही आवश्यक हो गया था। तो जमींदारी प्रथा को ख़त्म करने के लिए, यानी भूमि सुधारों को लागू करने के लिए, क्योंकि आप एक बात समझिए, जब हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो उसमें हम क्या देखते हैं, जमींदारी प्रथा। और जमींदारी प्रथा कब से चली आ रही थी? बहुत प्राचीन काल से। और इसके बाद इसको एक्सरसाइज लगातार किया जा रहा था। अंग्रेजों के समय में भी उन्होंने जमींदारी प्रथा को खूब बढ़ावा दिया। उन्हें मतलब था सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट से, तो उन्होंने बिल्कुल भी किसी भी तरह से इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन या किसानों को जमीन देने के बारे में नहीं सोचा। सोचे जो किसान खेती करता है उसके पास जमीन नहीं है, तो इससे ज़्यादा विडंबना और क्या हो सकती है। तो जब देश आज़ाद हुआ, हमारा संविधान लागू हुआ, उस समय जमींदारी प्रथा को ख़त्म करने के लिए, भूमि सुधारों को लागू करने के लिए जरूरी हो गया था कि संपत्ति का अधिकार, जो मूल अधिकार है, उसके लिए बार-बार जो भारत के नागरिक हैं वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जा सकते हैं। देखिए मूल अधिकारों के तहत हमने देखा था आर्टिकल 31, जिसमें संपत्ति का भी अधिकार था जिसे निरसित कर दिया गया है, और आर्टिकल 19 एक एफ, इसको भी अब निरसित कर दिया गया है। तो ये क्यों निरसित किए गए? ये तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1978 के अंदर निरसित किए गए, लेकिन इससे पहले संपत्ति के अधिकार को निरसित तो नहीं किया संसद ने, लेकिन क्या किया कि कुछ ऐसे विषय, अब देखिए नौवीं अनुसूची में डाला क्या गया, इस सूची में शामिल किसी भी विषय की न्यायालय द्वारा न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। यानी गवर्नमेंट को ये लग रहा था कि यदि हमने कोई भूमि सुधार संबंधी कानून बनाए तो जो लोग जमींदार हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा जमीन है, वो तुरंत संपत्ति के अधिकार के तहत कहाँ चले जाएंगे? सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, क्योंकि साफ लिखा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कि आर्टिकल 32, यदि मूल अधिकारों का हनन होता है तो आर्टिकल 32 में है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, यानी वो व्यक्ति जिसके अधिकारों का हनन हुआ है वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। और आर्टिकल 226 के तहत, अब देखो यहाँ पे हम बात तो कर रहे हैं नौवीं अनुसूची की, लेकिन पीछे की क्लासेस को पढ़ने का बेनिफिट क्या है, हमने आर्टिकल 32 भी पढ़ लिया है, 226 भी पढ़ लिया है, और हमारा अभी ये वाला पार्ट पढ़ना बाकी है जो कि नेक्स्ट क्लास में ही आपका यही वाला पार्ट हम पढ़ने वाले हैं कि आज तक हुए हुए संविधान संशोधन। तो 1978 में इनको हटा दिया था, लेकिन उससे पहले हम बात कर रहे हैं 1951 की कि भाई नौवीं अनुसूची को क्यों जोड़ा गया था। तो देखिए आर्टिकल 32 और 226 के तहत भूमि सुधार के लिए जो कानून बनते उनके लिए लोग पहुंच जाते हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो गवर्नमेंट के लिए जरूरी हो गया था कि काम करने के लिए आवश्यक है कि एक ऐसी शेड्यूल जोड़ी जाए ताकि ये लोग हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ना पहुंचे। तो देखिए यहाँ पे कहा गया कि इस सूची में यानी नौवीं अनुसूची में अगर किसी विषय को, अगर किसी विषय को डाल दिया जाएगा तो उस पे न्यायालय जो है वो न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि ninth schedule क्यों जोड़ी गई थी, ठीक है। तो ninth schedule को जोड़ा गया था और इसमें ये प्रावधान था कि न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। लेकिन 24 अप्रैल, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, और फिर से मैं वही कहूंगी कि हमारे जो मुख्य संविधान संशोधन है वो हम नेक्स्ट क्लास में ही पढ़ने वाले हैं, तो आप टेंशन बिल्कुल मत लेना। 24 अप्रैल 1973 को केशवानंद भारती मामले में सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया था वो बहुत इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट था। उसमें कहा गया कि म-, जो मामला है यानी जो नौवीं अनुसूची है उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। डायरेक्ट ये नहीं कहा था 1973 में, 1973 में कहा था मूल ढांचा अफेक्टेड नहीं होना चाहिए। संसद संविधान संशोधन कर सकती है लेकिन मूल ढांचा नहीं हिलना चाहिए, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी जो स्ट्रक्चर है उस पर कोई बात नहीं आनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ से शुरू हो जाता है कि इसके बाद अगर कोई विषय नौवीं अनुसूची में डाला जाएगा तो बिल्कुल उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। और वामन राव वाले मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह स्पष्ट कर दिया था, वामन राव वाला मामला हुआ था 1981 में जो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया था इसमें स्पष्ट कर दिया था कि 24 अप्रैल 1973 के बाद यदि किसी विषय को नौवीं अनुसूची में शामिल किया जाता है तो उसकी न्यायिक समीक्षा हो सकती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, यानी 73 से पहले जो विषय डाले गए थे उनकी नहीं हो सकती। अब देखिए दसवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख। इसमें क्या दिया गया है दसवीं अनुसूची में कि यदि कोई सांसद, कोई विधायक दल बदल करता है तो उसके अयोग्य घोषित किया जा सकता है उसे दल बदल करने के आधार पे। ये लेकिन यदि दो तिहाई लोग दल बदल करते हैं तो उसे अयोग्य घोषित नहीं किया जा सकता। यहाँ पे देखिए आर्टिकल 102 का टू और 191 का टू, इसके तहत हमारे जो सांसद हैं और जो विधायक हैं उनकी बात की गई है कि यदि वो दल बदल करते हैं तो वो अयोग्य घोषित हो जाएंगे, और यदि वो दो तिहाई लोग अगर दल बदल करते हैं तो वो अयोग्य घोषित नहीं होंगे। अब देखिए इस मामले में कि दल बदल के आधार पे अयोग्य घोषित कौन करेगा, तो लोकसभा का अध्यक्ष। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लोकसभा और विधानसभा की बात हो रही है, तो लोकसभा और विधानसभा के अध्यक्ष के पास ये अधिकार होता है कि वो दल बदल के आधार पे अयोग्य घोषित करते हैं किसी भी सांसद को। लेकिन यहाँ पे क्या कहा गया कि हो तो होलोहन मामले में 1992 में ये बात कही गई कि अध्यक्ष का जो निर्णय है, यानी किसी को दल बदल के आधार पे यदि अयोग्य घोषित किया है तो उस निर्णय की न्यायिक जांच की जा सकती है, यानी ये बात न्यायिक समीक्षा के दायरे में ही आती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और दल बदल 1985 में राजीव गांधी की सरकार ने किया था, और ये वाला मामला हम कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट्स जब देखेंगे तो बहुत डिटेल में देखेंगे कि उस समय 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी और इसके बाद राजीव गांधी जब आ, सरकार में आए थे, जब प्रधानमंत्री बने, तो उस समय किस तरह का राजनीतिक माहौल हमारे देश में चल रहा था। तो ये एक बहुत ही मैच्योर स्टेप था, दसवीं अनुसूची को जोड़ना, दल बदल जैसा कानून लेकर आना, ये बहुत मैच्योर स्टेप था उस समय का। तो ये हम अमेंडमेंट के अंदर भी ये वाली बात जरूर देखेंगे। अब हम बात करते हैं ग्यारहवीं अनुसूची की, eleventh schedule. Eleventh schedule बहुत ही आसान है। 73 तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा 1992 के अंदर इसको जोड़ा गया था। और देखिए इसमें बात है पंचायत की शक्तियों की, प्राधिकार की एवं जिम्मेदारियों की। इसमें कितने विषय हैं? इसमें उनतीस विषय हैं। इससे संबंधित यदि अनुच्छेद हमें जानना है तो वो है 243 छह, 243 छह, ये इसका अनुच्छेद है। या फिर इसे इंग्लिश में याद करना है तो 243 जी, ये याद करना ज्यादा इजी रहेगा I think. ठीक है, अब देखिए बारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं और बारहवीं, ये दोनों ही तिहत्तर और चौहत्तर लगातार अमेंडमेंट हुए थे एक ही साथ 1992 के अंदर, और इनको जोड़ा गया था पहले पंचायत को और उसके बाद नगर पालिका को। कंफ्यूज नहीं होना है, पहले पंचायत है फिर नगर पालिका है। गांव को प्रायोरिटी ज्यादा देनी है तो गांव यानी पंचायत पहले आएंगी और नगरों में, महानगरों में जो नगर पालिका नगर निगम है वो बाद में आएंगे। ठीक है, तो 12th schedule बात करता है नगर पालिकाओं की शक्तियां, प्राधिकार और उनकी जिम्मेदारियां, और ये संबंधित अनुच्छेद है 243 डब्ल्यू। और यहाँ पे वैसे याद करना हो हिंदी में तो यह है 243 ब, अब देखिए यहाँ पे चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो 1992 में किया गया था, 18 विषय इसके तहत जोड़े गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये हमारी 12 शेड्यूल कंप्लीट हो गई हैं। तेतरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन हम और डिटेल में जरूर देखेंगे इससे नेक्स्ट क्लास में ही। I hope अब आपको अनुसूचियां याद करना बिल्कुल आसान लगेगा, आप कहीं से कहीं तक कंफ्यूज नहीं होगे और क्लास को I think आपने खूब एंजॉय किया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।